Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter Everyday. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे BEd fourth semester according to Kanpur University. अभी कुछ ही दिन पहले आपका बीएड फोर्थ सेमेस्टर का एग्ज़ाम फाइनल हुआ है, ख़त्म हुआ है एग्ज़ाम, और आपसे कॉलेज में कहा जा रहा होगा कि आपका प्रैक्टिकल होना है, यानी कि आपका वाइवा होना है, तो उसके लिए आपको कुछ फाइल वगैरह बनानी होंगी। तो हमने दो चार दिन पहले आपको बताया भी था कि कैसे आप अपनी असाइनमेंट फाइल को बना सकते हैं, लेकिन ये आज एक विद्यार्थी ने जिस तरीके से इनको कॉलेज से मैसेज आया, इन्होंने एज it is मुझे फॉरवर्ड कर दिया और हम आपको बताते हैं कि इसमें क्या लिखा है, क्या ये लोग कह रहे हैं, और ये जो पीडीएफ इन्होंने भेजी है इसके अकॉर्डिंग कैसे आपको काम करना है, कैसे अपनी फाइलें तैयार करनी है। ये कह रहे हैं कि सभी छात्राओं को छात्राओं को सभी छात्र छात्रों को सूचित किया जाता है कि आपका कंप्रीहेंसिव वाइवा होना अतिशीघ्र प्रस्तावित है। इस संबंध में संलग्न Practicum Work के साथ आपको वाइवा में उपस्थित होना है, अतः आप अपनी तैयारी पूर्ण कर लीजिए। और नीचे एक पीडीएफ इन्होंने फॉरवर्ड की है। ये बच्चे ये कह रहे हैं कि नमस्ते सर, सर ये सब वर्क करवा दीजिए प्लीज़। आइए देखते हैं क्या है इनका ये Practicum Work. किस कॉलेज से ये आपको सेंड किया गया है, ये कॉलेज का नेम तो हम नहीं बताएंगे आपको। तो इनको ये पीडीएफ फॉरवर्ड की गई है और इस पीडीएफ में इन्होंने यहाँ पे लिखा है Practicum Work फोर्थ सेमेस्टर का है, ठीक है। और पेपर फर्स्ट, देखिए समझिए पूरे कॉन्सेप्ट को समझिए, अगर आपके कॉलेज से नहीं मिला है तो हो सकता है कि आपको मिलने वाला हो, तो उस पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा, क्योंकि बार बार हम वीडियो बना करके यही सब आ, हम पहले भी आपको बता चुके हैं फाइल कैसे बननी है, और इसको भी हम यहाँ पे समझा दे रहे हैं। Paper first, development of education system in India, okay. इस पेपर में क्या करना है, ये कह रहे हैं कि आपको असाइनमेंट तैयार करना है। पेपर फर्स्ट के पूरे सिलेबस में से किसी एक टॉपिक पर असाइनमेंट लिखना है। असाइनमेंट कैसे लिखना है, असाइनमेंट कैसे बनाया जाता है, इस पर हमने आपको विधिवत तरीके से वीडियो बना करके समझा दिया है। कैसा भी असाइनमेंट हो, किसी भी क्लास का असाइनमेंट हो, आप आसानी से बना सकते हैं, क्योंकि असाइनमेंट बनाने का प्रोसेस सेम होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि आप एक साइड पेज प्लेन होना चाहिए, एक साइड लाइन होनी चाहिए, आप उसको लिखते जाएंगे। जो टॉपिक आप लिख रहे हैं उससे रिलेटेड अगर आपको कोई पिक्चर मिलती है तो वो उसको आप इधर लेफ्ट साइड में पेस्ट कर दीजिए, राइट साइड में उसके उससे रिलेटेड लिखा होना चाहिए, ठीक है। अगर जो टॉपिक आपने यहाँ पे लिखा है, ठीक है, उससे रिलेटेड पिक्चर आपको नहीं मिल रही है तो यहाँ पे उससे रिलेटेड कोई अच्छी लाइन हो तो वो आप ऐसे लिख दीजिए। ये सब होता है, वो आप वीडियो देख लीजिएगा कि असाइनमेंट कैसे बनाए जाते हैं। तो ये इनका पहला पॉइंट हो गया कि आप किसी भी एक टॉपिक पर आपको असाइनमेंट लिखना है। एक टॉपिक है तो मुझे लगता है कम से कम इनको दस पेज तो चाहिए होंगे, ठीक है। पाँच छः पेज हो तो कोई बड़ी बात नहीं है, हालांकि दस पेज होना चाहिए एक टॉपिक है तो।
दूसरा ये कहते हैं कि जो पेपर फर्स्ट है इसके पूरे सिलेबस से, सिलेबस में से किसी एक टॉपिक पर पीपीटी यानी कि पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन जिसको भी बोलते हैं, यानी कि पीपीटी बनानी है, हार्ड एंड सॉफ्ट कॉपी दोनों बनेगी। तो ये तो फ़िलहाल नहीं बनवाया जाता है, और अगर ये कह रहे हैं तो इनसे थोड़ा आप सैंपल वगैरह मांग लीजिए अगर आपको नहीं पता है तो, कि सर सैंपल वगैरह थोड़ा दिखा दीजिए कि कैसे ये बनेंगी। तो अगर आप एक बार देख लेंगे तो आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा कि कैसे ये पीपीटी कैसे बनाई जाती है। हालांकि अगर ये हार्ड और सॉफ्ट कॉपी बोल रहे हैं तो इसके बारे में थोड़ा इनको समझ लीजिए कि कैसे पीपीटी तैयार करनी है। टॉपिक पर तो आप आसानी से तैयार कर सकते हैं, कोई भी एक टॉपिक लेकर के उसके बारे में आप पीपीटी पर बना देंगे उसको। लेकिन ये ज़रूरी होता है कि जो कॉलेज वाले हैं वो किस तरीके से बनवा रहे हैं ये डिपेंड करता है उन पर, ठीक है। तो क्योंकि अलग-अलग कॉलेज वालों का अपना अलग-अलग मत होता है कि इस तरीके से नहीं इस तरीके से बनाओ, इस तरीके से नहीं इस तरीके से बनाओ, तो ये चीज़ें होती हैं। जैसे एक बच्चा कह रहा था कि सर हमारे यहाँ मैडम ने कहा है एचओडी ने कि बीएड में कोई भी असाइनमेंट डेकोरेट नहीं होना चाहिए, बिल्कुल कतई सिंपल असाइनमेंट लिख के लाओ। मैंने कहा तो पहली बार किसी ने ऐसा बताया है। तो ये चीज़ें डिपेंड करती हैं, आप थोड़ा समझ लीजिएगा। आप पेपर सेकंड पे आते हैं। ये कहता है कि जैसे कॉन्करेंट इश्यूज ऑफ एजुकेशन है, असाइनमेंट पेपर सेकंड के पूरे सिलेबस में से किसी एक टॉपिक पर असाइनमेंट आपको लिखना है, किसी एक टॉपिक पर असाइनमेंट लिखना है, यानी कि कुल मिलाकर के आपको 10 पेज लिखने हैं। और कैसे लिखना है असाइनमेंट ये आप हमारा वीडियो देख लेना कि असाइनमेंट कैसे बनाया जाता है। इसमें भी आपको पीपीटी तैयार करनी है, पेपर सेकंड के पूरे सिलेबस में से किसी एक टॉपिक पर पीपीटी बनानी है, हार्ड सॉफ्ट कॉपी दोनों बनेंगी। तो इस पर भी आप ध्यान दीजिए, एक बार आप पूछिए अपने कॉलेज से कि ये पीपीटी कैसे बननी है, ये आप थोड़ा बता दीजिए, ठीक है। उनसे कहना कि असाइनमेंट हम बना लेंगे, हमें पता है, पीपीटी थोड़ा दिखा दीजिए ऐसा सैंपल उनके पास बहुत, क्योंकि पहले जो फोर्थ सेमेस्टर वाले बच्चे हैं उन्होंने पीपीटी बनाया होगा, तो ऐसा नहीं कि वो सब यूनिवर्सिटी चला जाता है, नहीं, वो सब यहीं जमा रह जाता है, तो उनके पास हज़ारों पड़ी होती हैं, तो वो दिखा देंगे आपको। असाइनमेंट पेपर थर्ड के पूरे सिलेबस में से कोई एक विषय जो आपको अच्छा लगे उस पर आप असाइनमेंट लिखना शुरू कर दीजिए, लिख लीजिए पाँच से यानी कि आठ से दस पेज। पीपीटी वही बात है कि पूरे सब्जेक्ट से कहीं से भी आप पीपीटी बनाएं, हार्ड सॉफ्ट दोनों कॉपी बनेंगी। अग, अगला फोर्थ वन जो पेपर है ये कह रहा है कि paper fourth health physical and yoga education आपका पेपर है, दो प्रोजेक्ट रिपोर्ट इसकी बनानी है। कितनी? दो। अब समझिए क्या क्या बनाना है। एक तो व्यायाम क्या होता है, उसका अर्थ क्या है, परिभाषा क्या है, उसके बाद नीचे दिए जा रहे दोनों ग्रुप्स में से एक एक खेल का चयन करना है, उसके बाद उन खेलों का आयोजन कैसे किया जाता है, उनके नियम और शर्तें कौन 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 सी होती हैं, उन खेलों में आप कैसे निपुणता हासिल कर सकते हैं, उन खेलों के अंतर्गत ट्रैक एंड फील्ड का क्या यूज़ है, ये सब लिखना है। पहली बात तो ये कह रहे हैं कि व्यायाम टॉपिक उठाइए, इस पर जो है आठ से दस पेज लिखिए। फिर दूसरा ये कह रहे हैं कि नीचे दो ग्रुप दिए गए हैं, इनमें से कोई एक खेल चुन लीजिए, लाइक हमने क्रिकेट चुन लिया। अब क्रिकेट के बारे में हमको लिखना है, ठीक है, कहानी मत पढ़ो, बस ये जान लो कि यहाँ पे हमें क्रिकेट के बारे में लिखना है। आगे बढ़ेंगे, फिर दूसरी रिपोर्ट इस पर तैयार होगी, बुनियादी योग क्रियाएं सीखना और प्रदर्शित करना, ये टॉपिक इनका है। फिर इसके बाद आपको फील्ड वर्क करना है, ठीक है। फील्ड वर्क में क्या इन्होंने बताया कि community work, visit to educational problems in the light of RTE act, ये सारा कौन कराता है यार, ठीक है, ना ये कोई कराता है ना कोई देखता है। तो इनसे पूछ लीजिए कि अगर ये हम ना करें तो कोई इशू तो है नहीं, ठीक है, फालतू में क्यों परेशान कर रहे हो बच्चों को। तो ये चीज़ें हैं। ये जो ऊपर आपने बताया है कोई एक जो है ये लेकर के एक खेल लेकर के फिर उसके ऊपर आप पूरा असाइनमेंट तैयार करें, ये भी ज़रूरी नहीं है। हाँ, योगा की फ़ाइल बनती है, योगा का असाइनमेंट आप बनवा लीजिए। मेरी योगा Assignment File हमने बताई है अभी आठ से दस दिन पहले कि योगा का असाइनमेंट कैसे बनता है। हालांकि वो डीएलएड का है, लेकिन बीटीसी और बीएड है, योगा का असाइनमेंट सेम बनता है, कोई बिल्कुल zero point zero percent different नहीं होता उसमें, वो आप बना लीजिए। लेकिन ये जो ये बता रहे हैं फील्ड वर्क वगैरह, तो इससे पूछ लीजिए कि अगर यह ना बनाएं तो कोई इशू तो है नहीं, फालतू में परेशान करना चाहो बच्चों को तो करते रहो। इसके बाद आपको प्रोफेशनल डेवलपमेंट की दो फाइल्स बनानी है, ठीक है, कभी कोई नहीं बनवाता है। Life skill and personality development, music की फाइल, बताओ हद है, सब सारे बच्चे म्यूजिक की फाइल बनाएंगे, कैसे बनाएंगे, खाली परेशान करना है। चार सब्जेक्ट है, चार सब्जेक्ट के चार असाइनमेंट बनवा लो, ठीक है, उतना काफ़ी है। ये जो आप अपना पीपीटी बनवा रहे हो अलग से, ठीक है, फिर ये क्रिकेट खेल वाला बनवा रहे हो, फील्ड वर्क अलग से करवा रहे हो, ठीक है, और ये ये जो सब कुछ है इसके लिए हम कह रहे हैं कि आप अपने कॉलेज से रिक्वेस्ट कीजिए कि सर ये सब ना करवाएं, आप जो हमारे चार सब्जेक्ट हैं, चार सब्जेक्ट की फाइलें हमसे बनवा लो, ठीक है। एक एक टॉपिक है, एक एक टॉपिक हम लिख लेंगे, दस दस पेज का चालीस पेज हो जाएंगे, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। चालीस पेज आप दो दिन में लिख देंगे, क्योंकि असाइनमेंट में एक तरफ से पूरी कहानी लिखनी नहीं होती है, बस जो है बढ़िया बढ़िया पैराग्राफ बना बना करके लिखना होता है, तो जल्दी कवर हो जाता है, ऐसे कोई बड़ा इशू नहीं है। तो ये जहाँ से भी जिस भी कॉलेज की पीडीएफ है जिन्होंने भी भेजा है, तो और जो भी बच्चे हैं जो भी वीडियो देख रहे हैं, हम उनसे कहना चाहेंगे कि आप अपने कॉलेज से रिक्वेस्ट कर लीजिए, जो भी एचओडी हैं कि सर देखिए ऐसा है, आ, हम चार, हमारी चार सब्जेक्ट हैं, चार सब्जेक्ट की फ़ाइल हमसे बनवा लो, और ये सब सर हमसे नहीं बन पाएगा क्योंकि टाइम इसमें लगेगा बहुत, हमें आगे सीटेट वगैरह या जो भी हमारा एग्ज़ाम है वो भी हमें देखना है, क्योंकि ये सब हम लोग भी नहीं कभी कराते हैं, ठीक है। ये ना तो एग्जामिनर आके देखता है, वो सीधा आपकी चार मेन फाइलें देखेगा, उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछ लेगा आपसे दो चार, और कहानी ख़त्म, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। अब इसमें जो असाइनमेंट बनेगा कैसे बनेगा, ये हमारा वीडियो हमने दो तीन दिन पहले ही डाला है कि असाइनमेंट कैसे, मैं ये जो वीडियो है इसके कमेंट बॉक्स में हम नीचे उसका लिंक दे देंगे, योगा की फ़ाइल का लिंक दे देंगे और फाइल कैसे बनाई जाती है उसका लिंक आपको दे देंगे, आप वहाँ से इसको देख सकते हैं। ठीक है, कोई भी डाउट रहता है, कोई कमेंट रहता है आपका, तो आप कमेंट बॉक्स में छोड़ सकते हैं। और हाँ, जो यूपीपी की डेट आपकी आ गई है, अगर आप में से कोई बच्चा उत्तर प्रदेश पुलिस परीक्षा कांस्टेबल की जो परीक्षा है वो दे रहा है, तो हमने पोस्ट डाली है एक कम्युनिटी पोस्ट, उस पर जाकर के आप वोट कीजिए, बताइए कि आप ये यूपीपी एग्ज़ाम दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं। Thank you so much. किसी भी इशू के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं।